दोस्तों नमस्कार, Rajnish Kumar PVR aqua culture farm से। कैसे मेरी PVR Aqua फैमिली। दोस्तों आप सबको मैं इनवाइट कर रहा हूं अपने आइलैंड पे, आप सबका welcome है। आप आइए, गेट टुगेदर प्लान कीजिए, स्टे कीजिए और अपने इनपुट शेयर कीजिए कि जिससे हमें उसे और अच्छा कुछ ऐड कर सके उसमें, और कुछ इनपुट्स देके ब्यूटिफिकेशन में, कुछ नई एक्टिविटी में, फिश रिक्रिएशनल स्टफ में, तो हम और अच्छा कर पाए। अभी मेरी वाटर बॉडी में कुछ एक दस केज लगने हैं, उस पर वर्कआउट कर रहा हूँ मैं। बहुत जल्दी हम उस पर केज भी डालने वाले, केज में हम फंगेसिस का कल्चर करेंगे। दोस्तों इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कार्प का पॉलीकल्चर। बहुत सारे भाइयों ने पूछा कि केवल सर हम रहू क्यों नहीं पाल लेते, और यार केवल हम मृगल क्यों नहीं पालते, ग्रास कार्प क्यों नहीं पालते, हम सिंगल कल्चर क्यों करते हैं, पॉलीकल्चर क्यों करते हैं। तो दोस्तों पॉलीकल्चर करने के क्या बेनिफिट्स हैं वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर रहा हूं। कार्प का पॉलीकल्चर, पॉलीकल्चर और mono culture. Mono culture एक ही स्पीसी, तो वो mono culture हो गया। पॉलीकल्चर में हो गया नंबर ऑफ स्पीसीज या डिफरेंट स्पीसीज, वो सेम आपने वाटर बॉडी में डाली है for grow out for culture. तो पॉलीकल्चर करने से एक तो क्या रहता है कि जो डिफरेंट लेवल पे हमारा फूड वेब रहता है, जैसे कि algae, aquatic plants, zooplankton, सब के सब कंज्यूम हो जाते हैं। उससे कि हमारी एफिशिएंसी प्रॉपर यूटिलाइज्ड होती है हमारी वाटर बॉडी की, ये सबसे बड़ा मेन बेनिफिट रहता है। दूसरा, हम अपना पर यूनिट एरिया प्रोडक्शन बढ़ा लेते हैं। अगर आप, क्योंकि आपने हर एक upper layer, middle layer, bottom layer सबको यूटिलाइज करा है, तो पर यूनिट एरिया आप मैक्सिमम यूटिलाइज करते हैं फॉर प्रोडक्शन के लिए, जो सबसे दूसरा मेन बेनिफिट रहता है। आपकी जो पॉन्ड है, आपकी वाटर बॉडी है, उसकी कंडीशन अच्छी रहती है, लो कैपिटल, लो मेंटेनेंस अगर आप पॉलीकल्चर करते हैं तो ये उसका एक मेन बेनिफिट रहता है। दूसरा, वो आपका जो वाटर पैरामीटर्स की जो रेंज है, हर फिशेस की, हर फिश की करैक्टरिस्टिक्स अलग-अलग है, ठीक है ना। कोई ये टेम्परेचर में परफेक्ट है, कोई इस टेम्परेचर में परफेक्ट है, कोई ये खाना खाएगी, कोई ये खाना खाएगी, कोई एनिमल प्रोटीन प्रेफर करेगी, कोई प्लांट प्रोटीन प्रेफर करेगी, कोई केवल जू प्लांकटन को ज़्यादा प्रोटीन लेगी उससे। तो हम जो tolerate wide range of parameters को हम सिंगल बकेट में ले आते हैं, ये सबसे बड़ा बेस्ट बेनिफिट रहता है। दूसरा, हमें जो मेन ध्यान रखना है पॉलीकल्चर में, आपका स्टॉक वाटर वॉल्यूम क्या है, स्टॉकिंग साइज क्या है। स्टॉकिंग साइज हमें वो करना है जो हमें एक्सपेक्टेड हार्वेस्ट साइज लेना है, क्योंकि हमें ड्यूरेशन भी पता है अपने कल्चर की। नॉर्थ इंडिया वालों के पास नौ महीने मोटा मोटा कल्चर के हैं, कोस्टल एरिया वालों के पास बारह महीने कल्चर के हैं, तो वो दो सौ ग्राम का स्टॉक करते हैं तो साल में दो क्रॉप ले लेते हैं कार्प्स की भी, कोई बिग डील नहीं है। लेकिन अगर आपके पास ट्वेल्व मंथ्स कल्चर के हैं, नॉर्थ वालों के पास एक कल्चर है, मैं भी एक कल्चर ही लेता हूँ, मैं hundred, hundred fifty gram average size stock करता हूँ, नेक्स्ट नाइन मंथ्स में उसको थाउजेंड ग्राम प्लस पे मार्केटेबल साइज पे सेल कर देता हूँ।
तो आपको जो साइज स्टॉकिंग करना है इन पॉलीकल्चर भी, वही बड़ा ध्यान रखना है। पैरेलली आपको ये ध्यान रखना है कि जितनी भी आप फिशेज पॉलीकल्चर में स्टॉक कर रहे हो वो ज़्यादातर सब यूनिफॉर्म साइज की हो। ऐसा ना हो कि एक साइज एक मछली आपने 10 ग्राम की स्टॉक कर दी, एक 50 ग्राम की कर दी, एक 100 ग्राम की कर दी। उसमें एक सबसे बड़ा हर्डल जब आप फीडिंग कराएंगे तो जब आप अगर आपने छोटी मछली को दाने के हिसाब से स्टॉक कराया तो बड़ी ने कंज्यूम कर लिया, अगर आपने बड़ी के साइज का स्टॉक कराओगे तो आप वो छोटी वाली को मिल ही नहीं पाएगा, वो जो बड़ी वाली ज़्यादा खाती रहेगी। तो आप हमेशा ध्यान में रखें, अगर आप कॉन्सेप्ट पे जा रहे हैं मल्टीपल स्टॉकिंग मल्टीपल हार्वेस्टिंग पे, तो आपको सेम यूनिफॉर्म साइज, उसका बेनिफिट आपको जब आप सेल करेंगे, आप कैचिंग करेंगे तो भी उसका आपको बेनिफिट मिलेगा। तो स्टॉकिंग साइज आपका यूनिफॉर्म रहना चाहिए इन पॉलीकल्चर, ये आपको बड़ा ध्यान रखना है। और पैरेलली हमें ड्यूरेशन भी माइंड में रखनी है कि हमें कितने ड्यूरेशन में कितना हार्वेस्ट लेना है। और हर मछली की अलग अलग करेक्टरिस्टिक्स है, तो वो हमें ध्यान रखनी है कि ये कितने अमोनिया पे बियर करेगी और ये कितने अमोनिया पे बियर नहीं करेगी। बहुत सारे लोग पॉलीकल्चर में करते हैं कैटफिश स्पेशली फंगेसिस का और आईएमसी का, तो दोनों की स्टॉकिंग डेंसिटी आप ध्यान में रखें। अगर आप एक एकड़ में एक उदाहरण के तौर पे एक हज़ार कार्प्स डाल रहे हैं तो मैक्सिमम चौदह पंद्रह हज़ार या फंगास डालें, क्योंकि कैटफिश को ज़्यादा स्पेस चाहिए कंपेरेटिवली टू फंगास के लिए। फंगास ज़्यादा अमोनिया बियर कर लेगी कंपेरिजन टू कैट कार्प्स। तो दोस्तों ये permutation combination as per your local market, as per your seed availability, as per your water volume और finally as per your fund management. आप उतनी मछलियों का पालन करें जितने को आप फीडिंग करा के उनको मार्केटेबल साइज पे लेके चले जाएं। सबसे best economical size is 800 to 900 gram in terms of monetary. Best marketable size is the 1000 to 1100 grams. तो बने रहे अपने PVR aqua YouTube channel पर और जाने मछली पालन से रिलेटेड छोटी से छोटी बातें। धन्यवाद।